हिंदू राष्ट्र की राह पर निकल पड़ा है अमेरिका। क्यों भारत सहित पूरी दुनिया अमेरिका को सनातनी रंग में रंगा देख हैरान हो गई है। ऐसा अमेरिका में क्या हुआ कि अमेरिका के हिंदू राष्ट्र बनने की भविष्यवाणी सच होती नजर आई? कैसे अमेरिका तेजी से sanatan dharma को अपना रहा है और क्यों? अमेरिका के इलेक्शन मीटिंग में गूंजी मंत्रोच्चारण की गूंज, हर कोई रह गया दंग। अमेरिका में जहां पहले 400 के करीब मंदिर हुआ करते थे, हिंदू धर्म सिर्फ नामात्र का था, वहीं अमेरिका कैसे हजारों मंदिरों और हजारों सनातनियों का घर बन गया। इतने बड़े बदलाव की वजह क्या है, आइए समझते हैं। दोस्तों, sanatan ki video YouTube channel को आपके सपोर्ट की आवश्यकता है। हमें सब्सक्राइब किए बिना मत जाइएगा और वीडियो को लाइक भी जरूर कर दीजिएगा।
ॐ तत्सदिति श्रीमद्भगवद्गीतासु उपनिषत्सु।
यह क्लिप है अमेरिका की, जहां सनातनी बच्चे एक स्टेडियम में भगवत गीता का पाठ कर रहे हैं और सामने श्री कृष्ण की प्रतिमा मौजूद है और सभी लोग बच्चों से लेकर बड़े तक सनातनी संस्कृति, पहनावा, जुबान पर रामायण पाठ करते नजर आ रहे हैं। पूरा स्टेडियम सनातन सबसे ऊपर है, इस बात से गूंज रहा है। ईसाई देश में हिंदू धर्म की इतनी आस्था वाकई सोच में डालने वाली है। यहाँ तक तो फिर भी ठीक था, जरा आप ये देखिए।
सत्यमेव जयते सर्वदा हि। असतो मा सद्गमय, तमसो मा ज्योतिर्गमय।
ये क्लिप है अमेरिका के हाई क्लास पॉलिटिकल मीटिंग में, जहां मंत्रोच्चारण की गूंज पूरे हॉल में सुनने को मिल रही है। अमेरिका के राष्ट्रपति पद के इलेक्शन में डेमोक्रेटिक उम्मीदवार के ऑफिशियल अनाउंसमेंट के लिए डेमोक्रेटिक नेशनल कन्वेंशन यानी DNC के तीसरे दिन की शुरुआत वैदिक मंत्रोच्चारण के साथ हुई और ऐसा अमेरिका के इतिहास में पहली बार देखने को मिला है। इसमें एक सनातनी हिंदू पुजारी ने पूरे देश की एकजुटता की प्रार्थना वैदिक मंत्र के जरिए की और फिर मीटिंग को आगे बढ़ाया। बता दें कि पुजारी का नाम है राकेश भट्ट, जिन्होंने संस्कृत की माला में बने इस मंत्र के जरिए राष्ट्र के लोगों के बीच फैले मतभेद को दूर करने और राष्ट्र को एक करने पर जोर दिया और सभी को न्याय की दिशा पर साथ चलने के लिए प्रेरित किया। राकेश भट्ट ने अमेरिका वासियों को समझाते हुए कहा कि ब्रह्मांड एक परिवार की तरह है, सत्य हमारा आधार है और यही स्थायी भी है। एक पुजारी के मुख से ऐसी बातें शोभा देती हैं, लेकिन पॉलिटिकल मीटिंग में इस तरह के मंत्र और ईश्वर की भक्ति वाकई निराली है। राकेश भट्ट ने लोगों को अपनी बात समझाने के लिए इस मंत्र को संस्कृत के साथ साथ इंग्लिश में भी पढ़ा, क्योंकि राकेश भट्ट संस्कृत, अंग्रेजी, कन्नड़ से पोस्ट ग्रेजुएट है और हिंदी, अंग्रेजी, तमिल, तेलुगु, कन्नड़, तुलु और संस्कृत जैसी कई जुबान बोलना जानते हैं।
और ये मैरीलैंड के श्री शिव विष्णु मंदिर के पुजारी हैं, लेकिन इनकी जड़ें बैंगलोर से मिलती हैं, यानी ये बैंगलोर के मूल निवासी हैं, वहाँ के रहने वाले हैं। राकेश भट्ट को ऋग्वेद और तंत्र सार आगमन का पूरा ज्ञान प्राप्त है। आज ये इसी ज्ञान की बदौलत सनातन धर्म को अमेरिका में फैला रहे हैं। जब राकेश जी के मंत्र की गूंज मीटिंग में बैठे लोगों के कानों में घुली तो हर किसी का मन शांति, आस्था और सनातन धर्म के विश्वास से भर गया और हर एक व्यक्ति मंत्र को ध्यान से सुनता नजर आया, जो कि अमेरिका के हिंदू राष्ट्र बनने का सबूत है। और इसी बात को सच साबित करती है कमला हैरिस। जी हाँ, कमला हैरिस जो अमेरिकन पॉलिटिशियन और कैलिफोर्निया के सीनेटर हैं, साथ ही इंडियन अफ्रीकन मूल की हैं। दरअसल कमला हैरिस की जो माँ है वो भारतीय हैं और पिता अफ्रीका से ताल्लुक़ रखते हैं, इसलिए कमला में इंडियन और अफ्रीकी दोनों कल्चर है, संस्कृति देखने को ये मिलती है। और कमला के सपोर्टर्स भी कमला के जरिए अमेरिका में हिंदुत्व की भावना को बढ़ावा देना चाहते हैं, इसलिए इनके समर्थक ने Hindu for Kamala Harris campaign भी चला रखा है। और अगर कमला की फ्यूचर राष्ट्रपति बनने की राह आसान हो जाती है तो लाजमी है कि ये भारतीय संस्कृति को आगे ले जाएंगी और अमेरिका हिंदू राष्ट्र बनने की तरफ बढ़ सकता है। लेकिन अगर किसी कारणवश कमला इस पद से नहीं चुनी गई और तो भी हिंदू धर्म को फैलाने से कोई नहीं रोक सकता, क्योंकि अपोजिशन पार्टी यानी रिपब्लिक पार्टी के राष्ट्रपति पद के लिए खड़े हैं डोनाल्ड ट्रंप और उपराष्ट्रपति उम्मीदवार हैं जेडी वेंस, जिनका सनातन धर्म और भारत से गहरा रिश्ता है। दरअसल वेंस की जो पत्नी है उषा वेंस, वो भारत की रहने वाली हैं और वहीं पेशे से सैन फ्रांसिस्को की एक सीनियर लॉयर भी हैं। उषा के जो पेरेंट्स हैं वो आंध्र प्रदेश के कृष्णा जिले से ताल्लुकात रखते हैं, इसलिए उषा के मन में भी भारत के लिए अपनापन है। हिंदू धर्म के प्रति आस्था और सनातन धर्म को आगे बढ़ाने की प्रेरणा है, यानी अमेरिका में सनातन की लहर दौड़ेगी और कहीं ना कहीं यह bhavishya malika की भविष्यवाणी सच होती दिखाई दे रही है। bhavishya malika दिव्य ग्रंथ जिसमें भविष्य के मोती पिरोके रखे गए हैं, जिसे भविष्य को लेकर एक नहीं अनेकों भविष्यवाणियां हुई हैं। इसके मुख्य रचयिता हैं दूरदृष्टि के मालिक महान संत अच्युतानंद दास महाराज, जिन्होंने 500 से 600 साल पूर्व ये बता दिया था कि विश्व में सिर्फ एक ही धर्म बचेगा और वो होगा sanatan dharma, जो सदियों से सदियों तक रहेगा और कई देश इसकी भक्ति में रंग जाएंगे। अमेरिका में भी यही हो रहा है। आज ये देश पॉलिटिक्स से निकलकर पढ़ाई लिखाई, स्कूल, टेम्पल्स यानी कि हर जगह सनातन की खुशबू से महक रहा है। अमेरिका की पॉलिटिक्स मीटिंग्स से लेकर सड़कें, चौक चौराहे पर भी लोग राम नाम जपते नजर आ रहे हैं। अमेरिका में आपको आज well educated pant shirt T shirt tie वाले लोग ऑफिस जाते दिखेंगे, तो एक बड़ी आबादी धोती कुर्ता गमछे में भी नजर आएगी। वहीं महिलाएं पारंपरिक साड़ी और माथे पर बिंदी लगाती सड़कों पर कृष्ण की भक्ति में नाचती गाती दिखने को मिलेंगी। किसी ज़माने में जहां अमेरिका में हिंदुओं को गवार, गरीब, लाचारों की नज़र से देखा जाता था, उसी देश में हिंदुओं को न सिर्फ सम्मान दिया जा रहा बल्कि उनका धर्म, उनका कल्चर भी पूरी शिद्दत से फॉलो किया जा रहा है, जो कि हम भारतीयों के लिए गर्व की बात है।
और इसका क्रेडिट जाता है AC भक्ति वेदांता स्वामी प्रभुपाद जी को, जो 19वीं शताब्दी में भारत से हिंदू धर्म का ज्ञान लेकर अमेरिका के गलियारों में धर्म प्रचार करने चले आए और दिन रात मेहनत कर कई सौ अमेरिकन्स को हिंदुत्व से जोड़ा और धीरे धीरे धर्म बढ़ाने के लिए इस्कॉन स्कूल मंदिर का निर्माण करवाया और लोगों को सत्य की राह पर चलना और भगवान से जुड़े रहने की प्रेरणा दी। आज यही प्रेरणा अमेरिकन्स के दिल में समाई हुई है। आज से 20 साल पहले जहां अमेरिका में 453 मंदिर हुआ करते थे, वहीं आज अमेरिका हजारों से भी ज़्यादा मंदिरों का घर बन चुका है। इतना ही नहीं, आज अमेरिका की सरजमी पर 30 के करीब हिंदू स्कूल्स भी बनाए जा चुके हैं और इन स्कूल्स में पढ़ने वाले बच्चों की कोई कमी नहीं है। एक रिपोर्ट के मुताबिक इन स्कूल्स में अमेरिका के करीब 20,000 से ज़्यादा बच्चे पढ़ते हैं और इन स्कूल्स में हर वीकेंड एक नया रिकॉर्ड बनता है। अमेरिका में कई हिंदू स्कूल्स चलाए जा रहे हैं और उन्होंने बताया है कि पढ़ने आने वाले बच्चों की संख्या बीते 5 सालों में 200% की इंक्रीजमेंट के साथ बढ़ रही है। हर वीकेंड पर 600 बच्चे इन स्कूलों में दाखिल होते हैं और इस तरह आप समझ सकते हैं कि अमेरिका में हिंदू धर्म को लेकर लोग कितने ज़्यादा सीरियस हैं। यहाँ हर बच्चा हिंदू धर्म के बारे में, उनकी किताबों के बारे में पढ़ने और जानने के लिए उत्सुक रहता है और दिलचस्पी लेता है। इन स्कूल में सनातनी संस्कृति, ज्ञान और साथ ही जीवन के मूल्यों को भी सिखाया समझाया जाता है, जो एक इंसान के जीवन के लिए बहुत आवश्यक है और व्यक्ति को पाप अधर्म से दूर धर्म की राह पर चलना सिखाते हैं। यही कारण है कि अमेरिका में रहने वाले दूसरे धर्म के लोगों में भी सनातन के प्रति झुकाव देखने को मिल रहा है। 2008 में अमेरिका में सिर्फ 9 लाख के आसपास हिंदुओं की संख्या थी, लेकिन बीते 15 सालों में यानी आज 2024 में यह आबादी बढ़कर 9 लाख से 22 लाख के आंकड़े को पार कर चुकी है। रॉकेट की स्पीड से बढ़ती ये आबादी नहीं रुकेगी, बल्कि एक रिपोर्ट के मुताबिक अभी हिंदुओं की संख्या और बढ़ने वाली है। 2025 तक हिंदुओं की संख्या 28 लाख के पार पहुंच जाएगी। आज हिंदुओं को न सिर्फ अमेरिका में सम्मान दिया जा रहा, बल्कि सबसे पढ़े लिखे होने का खिताब भी हिंदू धीरे धीरे अपने नाम करते जा रहे हैं। जबकि किसी ज़माने में इस किताब को अपने नाम करने वाले यहूदी, लेकिन अब वो दूसरी रैंक पर आते हैं। आज अमेरिकन तेज़ी से हिंदू धर्म में जुड़ते जा रहे हैं और उनके कल्चर, रहन सहन को अपनाते नजर आ रहे हैं। जी हाँ, आज अमेरिकन्स योग ध्यान करते हैं और हम सब जानते हैं कि योग ध्यान हमें कौन सिखाता है। आज लोग एक्सरसाइज, जिम को पीछे छोड़ मन को शांति देने वाले योग और ध्यान को अपना रहे हैं। इसलिए उम्मीद जताई जा रही है कि भारत ही की तरह अमेरिका भी जल्द ही हिंदू राष्ट्र बन सकता है और यहाँ भी वही सनातन की खुशबू संस्कृति देखने को मिल सकती है और ऐसा जल्दी होने वाला है। वैसे आपको क्या लगता है, क्या अमेरिका एक हिंदू राष्ट्र बनेगा? क्या ये भी भारत की तरह हिंदुत्व के लिए जाना जाएगा? कमेंट सेक्शन में अपनी राय लिखकर ज़रूर बताएं। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लें और नॉलेजेबल वीडियोस देखते रहने के लिए बेल आइकन प्रेस कर लें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।
दोस्तों,
आपकी स्क्रीन पर दो और वीडियोस दिख रही हैं, जिसे देखने के लिए स्क्रीन पर क्लिक करें। दोनों देखिएगा, बहुत अच्छी वीडियो बनी है।